नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप अपना मोबाइल से E Shram Card बनाना चाहते हैं और बनाने के बाद उसे आप डाउनलोड करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो इस वीडियो को लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीका से बतलाने वाला हूं कि E Shram Card के लिए अप्लाई किस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी E Shram Card के लिए अप्लाई करना है तो इस वीडियो को लास्ट तक बने रहना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों E Shram Card बनाने के लिए सबसे पहले जो कि अपना किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना होगा और ब्राउज़र में आपको टाइप करना होगा ई श्रम। इस तरह से आपको टाइप कर लेना। टाइप करने के बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना। इस प्रकार जो है कि आपको यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है ई श्रम, इस लिंक पे आपको इस प्रकार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, भारत सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट जो कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और इस ऑफिशियल वेबसाइट पर डायरेक्ट आना चाहते हैं तो इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले जो है कि E Shram Card बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले जो है कि आपको इस प्रकार से नीचे आना होगा। यहाँ पे देखिए दिया गया है रजिस्टर ऑन ई श्रम, इस पे आपको क्लिक करना होगा। इस प्रकार से क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों अगला पेज जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले जो है कि आपको इस प्रकार से नीचे आना है, इस प्रकार से आपको नीचे आना है और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Aadhaar link mobile number is, यानी कहने का मतलब है कि इस बॉक्स में आप मोबाइल नंबर जो टाइप कीजिएगा वो आधार कार्ड में लिंक होना चाहिए। तो सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना है और एक कैप्चा कोड जो दिख रहा है इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर लेना होगा। तो चलिए हम दोनों को टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मोबाइल नंबर कैप्चा कोड को टाइप कर लें। टाइप करने के बाद इस प्रकार से आपको नीचे आना और यहाँ पे देखिए दिया गया है सेंड ओटीपी। सेंड ओटीपी के बटन पे आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और इस ओटीपी को आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना होगा। तो चलिए हम ओटीपी को टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ओटीपी को टाइप कर लें। टाइप करने के बाद सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों अगला पेज जो कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर लेना होगा। तो चार अंक इसमें टाइप करना होगा, चार अंक इसमें टाइप करना होगा, चार अंक इसमें टाइप करना होगा। तो चलिए हम टाइप कर लेते हैं आधार नंबर को। तो यहाँ पर देखिए आधार नंबर को टाइप कर लें। टाइप करने के बाद जो कि ऑटोमेटिक इस बॉक्स पे टिक आउट हो जाएगा। टिक आउट होने के बाद जो कि आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा सबमिट। सबमिट के बटन पे आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना है।
तो सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद जो है कि आपका जो भी आधार कार्ड का इंफॉर्मेशन डिटेल्स होगा पूरा इस प्रकार से आपका ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद जो कि सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद जो कि इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे देखिए E Shram Card रजिस्ट्रेशन करने के लिए पांच स्टेप में आपको फिलअप करना होगा। तो किस प्रकार से यहाँ पे जो है कि फिलअप किया जाएगा वो हम पूरा डिटेल्स में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बतला देंगे। तो दोस्तों सबसे पहले जो है कि आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन अपना देना होगा। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन देने के लिए आपको इस प्रकार से आपको नीचे आना होगा और यहाँ पे देखिए जो भी आपका मोबाइल नंबर दिया हुआ ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए इस प्रकार से फिलअप किया हुआ रहेगा। उसके बाद जो कि अगर आपके पास कोई इमरजेंसी मोबाइल नंबर है तो आप यहाँ दे सकते हैं इस बॉक्स में। अगर उसके बाद जो कि इस बॉक्स में अपना ईमेल आईडी को दे सकते हैं, अगर आपके पास है तो दे सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद जो कि आपको यहाँ पे मैरिड स्टेटस को आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप मैरिड हैं कि अनमैरिड है। उसके बाद इस बॉक्स में अपना फादर्स नेम को टाइप कर लेना होगा। उसके बाद जो है कि आपको इस बॉक्स में अपना कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना होगा कि आप ओबीसी हैं या जनरल हैं या एसटी हैं एससी हैं, जो भी है आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद जो कि इस बॉक्स में अपना ब्लड ग्रुप को सिलेक्ट कर लेना होगा। अगर आपको याद है कि मेरा ब्लड ग्रुप क्या है तो इसमें आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है कि अगर आप विकलांग हैं तो यस पे क्लिक सिलेक्ट कर लेना है, अगर विकलांग नहीं है तो नो पर ही आपको रहने देना है। उसके बाद जो है कि आपको यहाँ पे देखिए अपना नॉमिनी के नेम को अगर आप देना चाहते हैं तो इस बॉक्स में अपना नॉमिनी के नेम को टाइप कर लेना है। उसके बाद नॉमिनी के डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो कि नॉमिनी का आपका रिलेशनशिप क्या है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए ये सारा चीज़ को हम फिलअप कर लेते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सारा डिटेल्स को फिलअप कर लिए। फिलअप करने के बाद भी कि आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू, इस पे आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों अगला पेज जो कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और इसमें सबसे पहले जो कि अपना एड्रेस को फिलअप करना होगा। तो एड्रेस अपना फिलअप करने के लिए आपको इस प्रकार से नीचे आना होगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो कि रेसिडेंशियल डिटेल्स आपको फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले जो है कि आपको यहाँ पे देखिए अपना स्टेट के नाम को सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले स्टेट के नाम को इस प्रकार से देखिए सिलेक्ट कर लिए। सिलेक्ट करने के बाद जो कि सबसे पहले आपको करेंट डिटेल्स आपको यहाँ पे अपना एड्रेस को फिलअप करना होगा। तो क्या क्या फिलअप करना होगा, तो सबसे पहले जो कि अपना हाउस नंबर, लोकेलिटी के नेम यहाँ इसमें सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद जो कि फिर से आपको स्टेट के नाम को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद जो कि इस बॉक्स में अपना डिस्ट्रिक्ट के नाम को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद जो कि इस बॉक्स में अपना ब्लॉक के नाम को सिलेक्ट करना होगा, यानी प्रखंड के नाम को सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद जो कि अपना एरिया को का इस बॉक्स में अपना पिन नंबर टाइप कर लेना होगा, यानी पिन कोड को टाइप कर लेना होगा। और उसके बाद जो है कि इस बॉक्स में आपको सिलेक्ट करना होगा कि इस एड्रेस पर आप कितने साल से रह रहे हैं, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। सिलेक्ट करने के बाद जो कि आपको फिर एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा माइग्रेंट वर्कर तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप कहीं अपना स्टेट से बाहर में रहकर काम कर रहे हैं तो आपको यस पे क्लिक कर देना, यानी यस को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप अपने स्टेट में ही काम करते हैं तो नो वाले ऑप्शन पर रहने देना है। तो चलिए सारा डिटेल्स को हम फिलअप कर लेते हैं, उसके बाद जो है कि आगे का प्रोसेस हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सारा डिटेल्स को फिलअप कर लिए। फिलअप करने के बाद जो कि आपको यहाँ पे देखिए सेव एंड कंटिन्यू का जो बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है कि तीन स्टेप जो है कि यहाँ फॉर्म को फिलअप हो गया। देखिए यहाँ पे ग्रीन दिख रहा है। अब यहाँ चौथा स्टेप को आपको फिलअप करना होगा। तो चौथा स्टेप को आपको यहाँ पे educational क्वालिफिकेशन आपका क्या उसको आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले जो कि आपको इस प्रकार से नीचे आना होगा। तो सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में अपना क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करना होगा। आप कहाँ तक पढ़े लिखे हुए हैं उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा कि आपका मंथली इनकम क्या है, तो उसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद जो है कि आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू का बटन, इस पर आपको क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर चौथा स्टेप जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे फिलअप हो गया। अब पांचवा यहाँ पे देखिए आपको स्टेप को फिलअप करना होगा। तो दोस्तों पांचवा स्टेप फिलअप करने के लिए आपको इस प्रकार से नीचे आना होगा, इस प्रकार से आपको नीचे आना होगा। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको तो सबसे पहले जो है कि आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आप जो है कि काम क्या करते हैं उसको आपको इसमें आपको टाइप करना होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए आई बटन जो दिया गया है, इस आई बटन पे आपको इस प्रकार से क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो कि आपको एक लिस्ट जो है कि डाउनलोड हो जाएगा और इस लिस्ट में जो भी आप काम करते हैं उसको आपको खोज लेना होगा। ऐसे में आपको बहुत आसान तरीका से अगर आपको खोजना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए सर्च वाला जो बटन दिया गया है, सर्च के बटन पे आपको यहाँ पे देखिए सर्च का जो बटन दिया गया है इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद जो भी आप वर्क करते हैं उसको आपको यहाँ पे टाइप कर लेना होगा। तो चलिए मैं एग्रीकल्चर है तो यहाँ पे एग्रीकल्चर जैसी टाइप की जगह हाईलाइट देखिए यहाँ पे जो है इस प्रकार से यहाँ पे देखिए देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो जैसे हम ये जो है कि यहाँ पे वर्क करते हैं तो इसको क्या करना होगा, तो सबसे पहले जो है कि आपको कॉपी कर लेना होगा इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो कॉपी नहीं हो रहा तो आपको क्या करना होगा, तो आपको इस मीनिंग वर्ड जो लिखा हुआ है इसी को आपको वहाँ टाइप कर लेना होगा। तो चलिए हम वहाँ पे टाइप करके आपको हम दिखा देते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम टाइप करते हैं यहाँ पे देखिए इस तरह से, तो यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में ही देखने के लिए आपको मिल गया। तो इसको आपको क्या करना होगा, सेलेक्ट कर लेना होगा इस प्रकार से। और उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में जो है कि आपका जो है वर्क करते हैं कितने साल का एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस को आपको इसमें लिख लेना होगा। तो चलिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं जितना साल का है एक्सपीरियंस है हम उसको लिख लेते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख लिया हूँ इस प्रकार से। और उसके बाद भी क्या आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने के लिए आपको मिल जाता है एक और, अगर आपके पास और कोई भी कला है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, अगर नहीं है तो यहाँ पे छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
और उसके बाद देखिए दोस्तों इस बॉक्स में जो है कि आपको सिलेक्ट करना होगा कि ये जो काम आप सीखे हैं कहीं ट्रेनिंग लेकर सीखे हैं या फिर अपने आप खुद से सीखे हैं, उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं सेकेंड वाले ऑप्शन को, इस प्रकार से सिलेक्ट कर लिए हैं। और उसके बाद जो कि इस बॉक्स में आपको सिलेक्ट कर लेना होगा सेल्फ लर्निंग, यानी आपको यहाँ पे सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना होगा इस प्रकार से। और दोस्तों उसके बाद जो कि इस बॉक्स दोस्तों इस बॉक्स में जो है कि अगर आप गवर्नमेंट का कोई भी ट्रेनिंग को अगर आप एक्सेप्ट करना यानी सीखना चाहते हैं तो आपको इसको आपको सेलेक्ट कर लेना होगा, अगर नहीं तो आपको इसको छोड़ देना होगा। तो चलिए हम सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद जो कि आपको यहाँ पे देखिए सेव एंड कंटिन्यू का जो कि बटन दिख रहा है, इस पर आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे जो कि पांचवा स्टेप जो है कि इस तरह से फिलअप हो जाता है। उसके बाद जो कि आपको यहाँ पे देखिए छठा स्टेप को फिलअप करना होगा। बैंक डिटेल्स आपको यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा। तो आपको किस प्रकार से फिलअप करना होगा वो हम आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल्स में आपको बतला देंगे। तो दोस्तों सबसे पहले जो कि आपको इस प्रकार से आपको नीचे आना होगा। तो दोस्तों सबसे पहले जो कि आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स को आपको फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए देखने के लिए आपको मिलेगा बैंक सीडिंग विथ आधार। तो दोस्तों यहाँ पे जो कि आपके बैंक के साथ आधार कार्ड लिंक नहीं, इसलिए यहाँ पे नो का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपका लिंक रहता तो यहाँ पे यस कर रहता ऑप्शन, और यस पर करते तो ऑटोमेटिक आपका जो भी आधार कार्ड के साथ बैंक लिंक है ऑटोमेटिक यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर, उसके बाद फिर से आपको इस बॉक्स में अकाउंट नंबर को टाइप कर लेना है। उसके बाद जो कि अकाउंट पर किसके नाम से होल्डर नेम आपको इसमें टाइप करना होगा, यानी जिसके नाम से अकाउंट नंबर है, बैंक खाता खोलाया हुआ है, उसका नाम इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना होगा। उसके बाद जो कि अपना बैंक का आईएफएससी कोड को इस बॉक्स में टाइप कर लेना। उसके बाद जो कि इस बॉक्स में अपना बैंक नेम को टाइप कर लेना। टाइप करने के बाद जो कि इस बॉक्स में अपना ब्रांच नेम को लिख लेना होगा। तो चलिए सारा चीज़ को डिटेल्स को हम फिलअप कर लेते हैं। उसके बाद जो कि आगे का प्रोसेस हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बैंक डिटेल्स को फिलअप कर लिए हैं। फिलअप करने के बाद जो कि आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों अगला पेज जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए जितना भी आप डिटेल्स को फिलअप किए हैं पूरा डिटेल जो है कि इस प्रकार से आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों जितना भी डिटेल्स को आप फिलअप किए हैं इस प्रकार से आपको एक बार नज़र से आपको देख लेना हो कि जो भी हम डिटेल्स फिलअप किए हो सही है या गलत है। अगर आपका डिटेल्स अगर गलत है तो आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए एडिट का ऑप्शन दिया गया, एडिट पे क्लिक करके आप इसको सुधार कर सकते हैं। अगर आपका सब सारा डिटेल्स सही है तो आपको इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना होगा इस प्रकार से। टिक आउट करने के बाद जो कि आपको यहाँ पे देखिए सबमिट का जो बटन दिख रहा है, सबमिट के बटन पे आपको इस प्रकार से क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों जैसी सबमिट के बटन पे आप क्लिक करते हैं इस प्रकार से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है और यहाँ पे जो है कि आपका E Shram Card बनकर रेडी हो जाता है। और यहाँ पे देखिए इस तरह से देखने के लिए आपको मिल जाएगा thank you का मैसेज इस प्रकार से। उसके बाद जो है कि आपको क्या करना होगा, तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से नीचे आना और आपका यहाँ पे देखिए E Shram Card बनकर रेडी इस प्रकार से हो गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे देखिए आपका जो है कि E Shram Card नंबर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा और इसको बोला जाता है uan card भी बोला जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो इसको आपको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे देखिए डाउनलोड uan card पे क्लिक करके आपको इस कार्ड को डाउनलोड कर लेना होगा। तो चलिए इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा जो है कि यहाँ पे E Shram Card डाउनलोड हो गया। देखिए इस प्रकार से यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। तो दोस्तों अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो सबसे पहले जो है कि आपको इसको सेव कर लेना होगा। सेव करने के बाद जो है कि आपका जो भी नज़दीक में होगा साइबर कैफ, वहाँ पर जाकर आपको इसको प्रिंट आउट निकलवा लेना। उसके बाद जो है कि आपको इसको नॉमिनेशन करवा लेना है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है कि E Shram Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद जो कि आप इस प्रकार से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।